आप सभी I hope आप सभी अच्छे से होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप Airtel Payment Bank Ka Statement किस तरीके से निकाल सकते हैं। अगर दोस्तों अगर आप अगर Airtel Payment Bank अगर यूज करते हैं और कहीं पर से भी आप ट्रांजेक्शन करते हैं गूगल पे, पेटीएम या फिर फ़ोन पे, अगर यहाँ पर आपका कोई भी ट्रांजेक्शन यहाँ पर गड़बड़ा जाता है तो अगर आपको मालूम करना है, यहाँ पर जानना है कि मैंने कितना ट्रांजेक्शन यहाँ पर Airtel Payment Bank के थ्रू किया हुआ है, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो स्क्रीन में मैंने यहाँ पर सारा अपना ट्रांजेक्शन निकाला हुआ है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो स्क्रीन में मैंने यहाँ पर पेटीएम से कुछ ट्रांजेक्शन किया हुआ था। यहाँ पर हमारा पेटीएम का ट्रांजेक्शन हिस्ट्री यहाँ पर शो हो रहा है। उसके बाद जो भी पैसा हमारा रिसीव होता है जहाँ से वो यहाँ पर शो हो रहा है। जो भी हमारा बैलेंस यहाँ पर कटा हुआ है यहाँ पर शो हो रहा है। जितना ही मैंने ट्रांजेक्शन किया हुआ है Airtel Payment Bank से सारा यहाँ पर ट्रांजेक्शन शो हो रहा है। तो किस तरीके से आखिर आपको स्टेटमेंट निकालना है, किस तरीके से आपको इस वाले ऑप्शन में आना है, अगर दोस्तों शुरू से लेकर लास्ट तक कंप्लीट आप अच्छे तरीके से वीडियो को वॉच कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से ऑप्शन को आपको ढूंढना है, किस तरीके से यहाँ पर आप ट्रांजेक्शन को निकाल पाओगे। तो ज़रूर वीडियो में एंड तक मेरा वीडियो को लाइक करना, चैनल पे अगर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों, साथ ही रुपये घंटे को ऑल पे सेट करना, जिससे मेरा नया आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। तो चलिए आपका ना टाइम लेते वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना, जस्ट आपको सबसे फर्स्ट में प्ले स्टोर में आना है, उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है एयरटेल thanks या फिर ओनली फॉर आपको एयरटेल टाइप करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन निकल के आ जाएगा। उसके बाद अगर आपने अगर बहुत दिन से एप्लीकेशन को अगर अपडेट नहीं किया होगा, अगर आपका यहाँ पर अपडेट का इंटरफेस आता है तो फटाफट से आप सभी को लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लेना है, ताकि यहाँ पर एप्लीकेशन के अंदर जो भी नया फीचर नया प्रोसेस निकल के आया है वो आप सभी को मिल सकेगा। तो चलिए फटाफट से हम भी अपडेट करते हैं, फिर आगे का प्रोसेस आप सभी को दिखाते हैं। उसके बाद जस्ट आपको ओपन करना, ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन निकल के आ जाएगा Airtel Payment Bank का। तो यहाँ पर आप शॉप वाले सेक्शन में फर्स्ट में आएंगे, उसके बाद क्या करना होगा, किस तरीके से आपको निकालना है। तो यहाँ पर आपको एक पे का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको एक मैनेज का ऑप्शन देखने को मिलता है। जैसे ही आप पे वाले सेक्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इस तरीके से ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ से पैसा आप किसी को पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद किस तरीके से यहाँ पर हम ट्रांजेक्शन हिस्ट्री को निकालेंगे, तो यहाँ पर ट्रांजेक्शन हिस्ट्री को निकालने का यहाँ पर दो तीन तरीका है। यहाँ पर आप सभी को एक नया ऑप्शन जोड़ा गया है हिस्ट्री का, अगर आप इसमें क्लिक करते हैं तो यहाँ पर भी आपका ट्रांजेक्शन हिस्ट्री अच्छा आसानी से अच्छे तरीके से शो होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर आपको Airtel Payment Bank का पूरा यहाँ पर स्टेटमेंट निकालना है, किस तरीके से आपको निकालना होगा, तो यहाँ पर आपका इस तरीके से ऑप्शन पूरा मंथ बाय मंथ यहाँ पर शो होगा। यहाँ से आप फिल्टर करके जो भी मंथ का आपको निकालना है, फिल्टर में आप क्लिक करेंगे, क्लिक क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन निकल के आ जाएगा। जो भी आपने मनी सेंड किया वो सेंड मनी का, मनी रिसिप्ट का, जो भी जिस डेट का आपको निकालना है यहाँ पर आप सभी का डेट सारा चीज़ देखने को मिल जाएगा। जस्ट यहाँ पर आप इसको सेलेक्ट करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे, अप्लाई में क्लिक करेंगे, उसके बाद जो भी आपने ट्रांजैक्शन किया होगा उस डेट को सारा ट्रांजैक्शन यहाँ पर निकल के आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको अगर पूरा बैंक का स्टेटमेंट चाहिए तो यहाँ पर बैंक का स्टेटमेंट निकालने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना, जस्ट आपको मैनेज वाले सेक्शन में क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन निकल के आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो ऑप्शन आप सभी को देखने को मिल रहा है मनी का, जो भी आपका Airtel Payment Bank का बैलेंस होगा यहाँ पर आपका इस तरीके से होगा। तो जस्ट आपको इस एरो वाले सेक्शन में क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करते हैं क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन निकल के आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप सभी को ऑप्शन देखने को मिलेगा पे का, सेंड मनी का और पासबुक का। तो जस्ट आपको इस पासबुक वाले सेक्शन में क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने तीन चार तरीके का ऑप्शन निकल के आ जाएगा, रिचार्ज एंड बिल्स का, यूटिलिटीज़ का, सेविंग अकाउंट वैलेट्स का। तो यहाँ पर आपको पूरा सेविंग अकाउंट का यहाँ पर स्टेटमेंट चाहिए, तो जस्ट यहाँ पर आपको सेविंग अकाउंट एंड वैलेट वाले सेक्शन में क्लिक करना है। अब जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे उसके बाद जो भी आपने यहाँ पर U P I pin pin set किया होगा उस पिन को यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। एंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन निकल के आ जाएगा, पूरा पासबुक यहाँ पर आपका निकल के आ जाएगा। जितना भी आपने ट्रांजेक्शन किया होगा सारा ट्रांजेक्शन यहाँ पर आपका शो होगा। अगर आप चाहते हैं जो भी डेट का निकालना तो यहाँ पर आपका डेट डेट भी सेलेक्ट कर सकते हैं फिल्टर वाले सेक्शन में क्लिक करके। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे last seven days, current month, last month, last three month, last six month and custom, यहाँ पर आपको सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप Airtel Payment Bank का आसानी से स्टेटमेंट ऑनलाइन निकाल सकते हैं। I hope दोस्तों वीडियो को पसंद आया होगा, सारा चीज़ क्लियर समझ में आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों, साथ ही घंटी को ऑल पे सेट करना, इससे नया आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों इसी तरीके का कंटेंट आप सभी को यहाँ पर देखने को मिलता है अकाउंट और फाइनेंशियल से यूजफुल रिलेटेड जो आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। तो ज़रूर से ज़रूर वीडियो को लाइक करना, जरूर सब्सक्राइब करना दोस्तों। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।